Atheism यानी नास्तिकता। आप लोगों ने देखा होगा कि ये जो नास्तिक लोग हैं ना, ये हमेशा इसी चीज़ में लगे रहते हैं कि कैसे हम साबित करें bible गलत है, कैसे हम साबित करें परमेश्वर गलत है। कुछ एथियस्ट ऐसे हैं जो यूट्यूब पर चैनल खोल के बैठे हैं ये साबित करने के लिए कि कोई परमेश्वर नहीं है। लेकिन बात ये आती है कि क्या हम क्रिश्चियंस जानते हैं Atheism है क्या? तो आज की इस वीडियो में और आगे आने वाली सीरीज़ में हम Atheism यानी नास्तिकता के विषय में जानने वाले हैं और सीखने वाले हैं। ये जानना और सीखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है आपके जीवन में कोई ऐसा नास्तिक व्यक्ति आपको मिले और वो अगर आप लोगों से सवाल करे तो अगर आप लोग उसको जवाब नहीं दे पाए तो आप लोग फेल हो जाओगे ये साबित करने के लिए कि bible का परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है। तो इसीलिए सीखना और जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में और आगे आने वाली सीरीज़ में हम लोग काफ़ी बातें सीखने वाले हैं। मेरा नाम है आशीष छेत्री और आप देख रहे हैं Ashgang tv। चलिए शुरू करते हैं। तो Atheism यानी नास्तिकता, ये जो सीरीज़ है इसमें हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। Atheism का थोड़ा इतिहास देखेंगे, टाइप्स ऑफ एथियस्ट देखेंगे, कितने प्रकार के एथियस्ट हैं यानी कितने प्रकार के नास्तिक हैं। तीन सबूत देखेंगे क्यों परमेश्वर होना ही चाहिए। रिलायबिलिटी ऑफ bible देखेंगे, bible का विश्वसनीयता या फिर bible का विश्वास योग्यता, bible क्यों विश्वास करना चाहिए bible पे, ये देखेंगे। और प्रैक्टिकल एथियस्ट के बारे में देखेंगे और एक प्रोफेसर के साथ जो बातचीत हुआ है उसके बारे में देखेंगे। और अंत में हम आएंगे कंक्लूजन में, क्या निकल के आता है, निचोड़ क्या निकल के आता है। ओके, तो सबसे पहले हम देख रहे हैं overview and history. What is Atheism यानी नास्तिकता क्या है। इसमें Atheism जो ये शब्द है, इसमें जो ये ए शब्द को अगर हम अलग करें तो आता है थीइज्म, ए थीइज्म, जिसका अर्थ होता है नो गॉड यानी कोई परमेश्वर नहीं। ओके, Atheism का मतलब। अब Atheism होता क्या है? Atheism का मतलब होता है lack of belief in God, यानी परमेश्वर पे विश्वास करने में कम पड़ जाना। ओके, या फिर belief that there is no God, एक ऐसा विश्वास, ऐसा मानना या फिर ऐसा विश्वास कि कोई परमेश्वर नहीं है। ओके, पहला था कि परमेश्वर पे विश्वास करने में कम पड़ जाना, कमज़ोर पड़ जाना, कमी हो जाना, या फिर ऐसा विश्वास करना कि कोई परमेश्वर नहीं है। तो यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि ये लोग कहते हैं एथियस्ट तो बोलते हैं अपने आप को, नास्तिक तो बोलते हैं, लेकिन ये भी एक प्रकार का विश्वास ही है। और विश्वास क्या है कि कोई परमेश्वर नहीं है। तो देखा जाए तो ये भी एक धर्म ही है, Atheism भी एक धर्म है। और अगर आप थोड़ा एक्स्ट्रा जोड़ रहा हूँ, और अगर आप Atheism की पुस्तक देखेंगे तो इनका धर्म पुस्तक भी होता है Atheism का ना, नास्तिकता का अपना धर्म पुस्तक है इनका। ओके, <laughs> लेकिन ये लोग वो सोचते कि हम लोग मानते हैं कोई परमेश्वर नहीं है, लेकिन नास्तिकता ही खुद एक धर्म है। तो 2004 के बीबीसी के पोल या फिर बीबीसी का जो सर्वे के हिसाब से ये पता लगा कि करीबन 10% यूनाइटेड स्टेट्स के जो लोग हैं वो परमेश्वर पे विश्वास नहीं करते, यानी वो लोग नास्तिक हैं। फिर 2009 के स्टडी और रिपोर्ट के अनुसार ये पता चला कि यूके में, यूनाइटेड किंगडम में 5 मिलियन टीनेजर्स परमेश्वर पे विश्वास नहीं करते। अभी कि छः प्रकार के एथियस्ट होते हैं, छः प्रकार के नास्तिक होते हैं। ओके, ये कैसे पता चला कि छः प्रकार के नास्तिक होते हैं? क्योंकि दो रिसर्चर्स, वो दो रिसर्चर्स जो हैं यूनिवर्सिटी ऑफ टेनेसी के, वो लोग जो एंटी रिलीजियस जो एक्टिविस्ट होते हैं या फिर उन पे देख रेख करते हैं, उनके बारे में जानते हैं, रिसर्च करते हैं, तो उन्होंने एक स्टडी की थी। वो दो रिसर्चर्स का नाम था सिल्वर एंड कोलमैन। इस रिसर्च के दौरान यूनिवर्सिटी में उन्होंने ये पता लगाया कि छः प्रकार के नॉन बिलीवर्स हैं और उन्होंने करीबन 59 इंटरव्यूज़ किए और इसमें उन्होंने पता लगाया कि करीबन छः प्रकार के नास्तिक हैं। तो सबसे पहला नास्तिक जो उन्हें पता लगा इस रिसर्च के दौरान सिल्वर और कोलमैन को, वो है इंटेलेक्चुअल एथियस्ट, एग्नोस्टिक एथियस्ट। अब ये क्या है? देखिए, इंटेलेक्चुअल और एग्नोस्टिक एथियस्ट शब्द का मतलब समझने से पहले हमें और डीप स्टडी करना पड़ेगा। एथियस्ट यानी नास्तिक शब्द का मतलब समझना पड़ेगा। देखिए, ये जो शब्द नास्तिक एथियस्ट है, ये ग्रीक शब्द एथियोस से आया है। देखिए, ए जो शब्द है आगे का, उसका मतलब हुआ विदाउट यानी बेमतलब का, और थियोस जो ग्रीक में शब्द है उसका मतलब हुआ गॉड यानी ए गॉड। ये कहने का ये मतलब हुआ कि बेमतलब का भगवान, यानी कोई है नहीं, जिसका कोई मतलब ही नहीं है। और अभी हम लोग देखते हैं इंटेलेक्चुअल एथियस्ट का मतलब क्या होता है या फिर इंटेलेक्चुअल नास्तिक का क्या मतलब होता है। ओके, ये इंटेलेक्चुअल नास्तिक उसे कहते हैं जो व्यक्ति सबूतों को ढूंढता है, या तो फिलोसॉफिकल सबूत चाहिए उसको कि कोई परमेश्वर है बोल के, या तो वो साइंटिफिक सबूत ढूंढेगा कि कोई परमेश्वर है कि नहीं बोल के और बोलेगा नहीं है, या फिर कल्चरल आइडियाज़ जो चल रहा है संसार में उसमें मीनिंग ढूंढेगा और अंत में बोलेगा कि कोई परमेश्वर नहीं है। साइंस बोलता है, साइंस में कोई ऐसा चीज़ नहीं है, ये ये सारी चीज़ें। ये जो एग्नोस्टिक है, ये शब्द ग्रीक से आया है एग्नोस्टोस, और एग्नोस्टोस का मतलब अननोन यानी अनजान या फिर अन, ना जान सकने वाला। एग्नोस्टिक का मतलब होता है अनजान या ना जान सकने वाला। इसी से हमें पता चलता है कि एग्नोस्टिक नास्तिक उसे बोलते हैं। वो जो नास्तिक होता है वो ऐसा नास्तिक होता है कि वो बोलेगा कि यार मैंने तो परमेश्वर को देखा नहीं, परमेश्वर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, तो कुछ ऐसे विचार रखता है ये।
कि जब तक हम देखेंगे नहीं तो कैसे विश्वास करेंगे। तो ये इस टाइप का नास्तिक है, इसे कहते हैं एग्नोस्टिक नास्तिक या एग्नोस्टिक एथियस्ट। इस टाइप के जो नास्तिक होते हैं, इंटेलेक्चुअल और एग्नोस्टिक, ये और भी विचारधारा रखते हैं, जैसे कि उनको डिबेट करना बहुत पसंद होता है ना, आर्ग्यूमेंट करना बहुत पसंद होता है, particularly on popular internet sites. और ये लोग अपना यूट्यूब चैनल खोलेंगे या तो कुछ ऐसा करेंगे, इंटरनेट वेबसाइट खोलेंगे और उसमें से ये लोग क्या करेंगे, ये लोग डिबेट करेंगे, ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि परमेश्वर है ही नहीं। और जो ये इंटेलेक्चुअल और एग्नोस्टिक नास्तिक होते हैं, ये लोग, इनको धर्म का, bible के वर्सेस का बहुत अच्छा ज्ञान होता है, आर्टिकल्स का बहुत अच्छा ज्ञान होता है, हाँ, और धर्म के विषय में भी बहुत अच्छा ज्ञान होता है इन्हें, और इन्हें नास्तिकता के बारे में भी बहुत अच्छा नॉलेज होता है। तो ये था पहले तरीके का नास्तिक, ओके, इंटेलेक्चुअल और एग्नोस्टिक, ये दोनों एक की कैटेगरी में आते हैं। दूसरे तरीके का नास्तिक होता है, उसे बोलते हैं एक्टिविस्ट। अब ये एक्टिविस्ट कैसे होते हैं? ये इस टाइप के नास्तिक होते हैं जो ये भी कुछ कुछ एग्नोस्टिक की तरह ही होते हैं, ओके, और ये सीधे तौर पे मना नहीं करते कोई परमेश्वर नहीं है। ये लोग डायरेक्ट नहीं बोलेंगे कि नहीं परमेश्वर नहीं है, ये लोग ऐसा नहीं बोलेंगे एक्टिविस्ट लोग, बल्कि ये क्या करेंगे, ये दूसरे लोगों को बताना पसंद करते हैं कि वे क्यों धर्म का इनकार करते हैं, ओके। वे कारण बताएंगे कि क्यों वो धर्म का इनकार करते हैं। वो लोग ये नहीं कहेंगे कि कोई परमेश्वर नहीं है, वो लोग ऐसा नहीं बोलेंगे एग्नोस्टिक की तरह, लेकिन ये लोग क्या करेंगे, ये लोग कारण बताएंगे कि वो क्यों, उनको क्यों पसंद नहीं है धर्म। तो वो कारण बताएंगे जैसे कि जो सोसाइटी है हमारा और भी अच्छा हो सकता है, it would be better without क्या, विदाउट religion, वो धर्म के बिना धर्म के जो हमारा जो सोसाइटी है वो और भी अच्छा होगा, ये ऐसे बताएंगे। और ये कहेंगे कि क्योंकि धर्म से क्या होता है, लड़ाई होता है, धर्म से ये होता है वो होता है, ये सारी बातें ये लोग बोलते हैं एक्टिविस्ट लोग। ये लोग ज़्यादातर पॉलिटिक्स को सपोर्ट करते हैं और पॉलिटिक्स को सपोर्ट करेंगे और बोलेंगे कि जो गे लोग हैं, जो लड़का लड़का लड़की लड़की शादी वादी करता है ना, ये सारी चीज़ें गंदा काम करता है, ये सब आम बात है, ये सब नॉर्मल है। गे लोग हैं उनको भी हक मिलना चाहिए। और जो फेमिनिज्म जो आजकल बहुत चल रहा है, चर्चों के अंदर भी बहुत चल रहा है फेमिनिज्म, हाँ, केवल तुम लोग ही, केवल मर्द लोग ही क्यों प्रभु का सेवा कर सकता है, हम भी कर सकता है, बोलता है ये लोग। लेकिन ये वो अलग बात है। खैर, किसी दिन फेमिनिज्म के बारे में अच्छे से डिटेल वीडियो बनाऊंगा मैं। ये लोग जो एक्टिविस्ट जो नास्तिक होते हैं, ये लोग क्या करते हैं कि ये सारी चीज़ें का सपोर्ट करते हैं गे के हक के लिए, गे लोगों के हक के लिए। वो लोग बोलेंगे कि उनको भी हक मिलना चाहिए, उनको भी शादी करना चाहिए, ये सारी चीज़ें फेमिनिस्ट को सपोर्ट करेंगे।
और फिर वो लोग क्या करेंगे कि वातावरण जो है हमारा, वातावरण को केयर करो, पेड़ लगाओ, ये करो वो करो। वैसे पेड़ लगाना बुरी बात नहीं है, लेकिन उनकी विचारधारा ऐसी रहती है एक्टिविस्ट लोगों की कि पेड़ लगाओ, ये सब करो, ये सब चीज़ें वो लोग बताएंगे। और जानवरों का ख्याल रखो, हाँ, जानवरों को सपोर्ट करो, ये सारी चीज़ें कि मांस मत खाओ क्योंकि उनका भी जीवन है, ये सारी चीज़ें एक्टिविस्ट लोग करते हैं। यानी कहने का ये मतलब है कि ये लोग ज़्यादातर वातावरण पर, पॉलिटिक्स पर, सोसाइटी पर ज़्यादा ध्यान देंगे। और ये लोग सीधे तौर पे मना तो नहीं करेंगे कि कोई परमेश्वर नहीं है। जो एक्टिविस्ट नास्तिक लोग हैं ये लोग डायरेक्ट मना नहीं करेंगे, बल्कि ये लोग अपने कामों के द्वारा वो परमेश्वर को इनकार करेंगे। जैसे गे लोगों के हक के लिए लड़ना, फेमिनिज्म के हक के लिए लड़ना, या तो वातावरण को ध्यान देना, हाँ, वातावरण का ख्याल रखना। और इन अपने कामों के द्वारा वो लोग क्या करेंगे, अपने कामों के द्वारा वो परमेश्वर का इनकार करेंगे। कहने का मतलब है वो एक तरीके से नास्तिक हैं, ठीक है, एक्टिविस्ट बोलते हैं इन लोगों को। तो अभी जो तीसरे प्रकार का नास्तिक होते हैं उन्हें कहते हैं seeker agnostic. Okay, seeker agnostic. अभी इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये जो ग्रुप है सीकर एग्नोस्टिक का, ये बनाया ही ऐसे लोगों के लिए गया है जो अनश्योर हैं परमेश्वर के अस्तित्व को लेके। यानी ये जो ग्रुप है ये ऐसे लोगों के लिए है जिन्हें ये साफ नहीं है कि कोई परमेश्वर है और नहीं है, ये भी नहीं मालूम उन्हें कि कोई परमेश्वर नहीं है या फिर है कोई परमेश्वर। तो इसीलिए ऐसा ग्रुप बनाया गया है ऐसे लोगों के लिए जिसे कहते हैं सीकर एग्नोस्टिक। ये लोग ज़्यादातर न्यूट्रल रहते हैं, ओके, और ये खुले विचारों के होते हैं, ओके। कोई भी अगर ज्ञान अगर आप उन्हें देंगे bible से तो वो सुनेंगे उसे, हाँ, लेकिन फिर भी उनका मन में ऐसा विचार रहेगा कि यार ये श्योर है या नहीं है, क्या सच में ये परमेश्वर है या नहीं है। और ये लोग जो है, ये इंसान का जो लिमिट है, कुछ हदें होती है इंसान के ज्ञान की हद की, उससे आर पार इंसान नहीं सोच सकता। जैसे तो यूनिवर्स का स्टार्ट और एंड हम नहीं जानते, वैसे ही ये जो सीकर एग्नोस्टिक जो ग्रुप है ये ऐसे लोगों के लिए ही बनाया गया है जो पूरी तरीके से कंफर्म नहीं है कि परमेश्वर है या नहीं है। इनका काम ही है, ये ग्रुप का काम ही है कि हमेशा रहो, अनश्योर रहो। सिल्वर और कोलमैन जो दो रिसर्चर्स हैं वो कहते हैं कि ये जो ग्रुप है, ये जो समूह है लोगों का, सीकर एग्नोस्टिक लोगों का, ये ऐसे लोग हैं जो हमेशा सवाल उठाते रहते हैं, सवाल करते रहते हैं अपने ही विश्वासों के ऊपर कि जैसे अगर कोई परमेश्वर नहीं है तो क्यों नहीं है, कैसे नहीं है, तो, तो ये लोग हमेशा अनश्योर ही रहते हैं। ये लोग कभी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होते, किसी एक तरफ नहीं आएंगे ये लोग कि परमेश्वर है यस गॉड है नहीं बोलेंगे, या फिर नो गॉड नहीं है ये नहीं बोलेंगे, ये हमेशा बीच में रहेंगे। आप, आप लोग समझ रहे हैं ना, ये लोग हमेशा सीकर एग्नोस्टिक नास्तिक लोग हमेशा बीच में रहेंगे। इनका कोई ठोस ज्ञान नहीं होगा कि हाँ परमेश्वर है या फिर नहीं परमेश्वर नहीं है, ये हमेशा बीच में रहेंगे। और इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो ग्रुप है सीकर एग्नोस्टिक लोगों का कि ये कंफ्यूज है। रिसर्चर्स कहते हैं कि ये हमेशा अनिश्चितता, अनसर्टनिटी, अन, अनिश्चितता यानी निश्चित होना यानी श्योर होना, अनिश्चित मतलब अनश्योर, यानी ये लोग हमेशा अनिश्चितता को गले लगाते हैं। कहने का ये मतलब है कि ये हाँ परमेश्वर है भी नहीं बोलेंगे, नो परमेश्वर नहीं है ये भी नहीं बोलेंगे, ये हमेशा बीच में रहेंगे, सवाल करते रहेंगे दोनों तरफ से, ठीक है। तो ऐसे नास्तिक लोगों को, ऐसे नास्तिक ग्रुप को कहते हैं सीकर एग्नोस्टिक। ओके, तो वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। व्हाट इज़ Atheism के ऊपर हम और भी वीडियोस लेके आएंगे, इसके और भी पार्ट्स लेके आएंगे। ओके, तो बने रहिए इस चैनल से, जुड़े रहिए, लाइक और subscribe कीजिए। अगर आपको और भी bible के ज्ञान भरे वीडियो चाहिए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए प्रभु yeshu masih आप सबको आशीष दे। जय मसीह की।